तो भाई मैंने एक व्लॉग चैनल बनाया है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाओ जल्दी से उसने Subscribe कर लो। rohitlamba का व्लॉग चैनल, यानी कि मेरा खुद का व्लॉग चैनल। दूसरा चैनल इंटरव्यू के अलावा सारी ट्रैवलिंग, सारी मजाक मस्ती आपने दिखाऊंगा मैं उस चैनल पे। जल्दी से लिंक है, Subscribe कर लो, शेयर करो सारे, और जल्दी से भाई हज़ार सब्सक्राइबर पार करवाओ फटाफट।
जी राम राम, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं आपका दोस्त rohitlamba, और जी उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। आज भाई हम आपको मिलवाएंगे amitchanniwala और vishu भाई से। इनका भाई एक बहुत ही प्यारा प्रोजेक्ट आ रहा है our talks, उसके बारे में हम बातचीत करेंगे। भाई गाने का नाम भी ऐसा ही है, पूछेंगे कौन से चैनल से आ रहा है, कब आ रहा है, और बातें करेंगे, थोड़े से राज भी खुलेंगे, तो आप पूरा देखना इंटरव्यू। अमित भाई स्वागत है हमारे चैनल पर।
राम राम भाई।
कैसे हो अमित भाई?
जम्मा मस्त हैंड।
इस बार अमित भाई तेज बोल रहे, पिछली बार आराम तो बोल रहे थे, पिछली बार लोगों का डाउट था, बोले राम राम निकला नहीं अमित भाई के मुंह से। vishu भाई स्वागत है हमारे चैनल पर।
बहुत बहुत thank you भाई, आप आए और सभी को राम राम, जो भी भाई बहन जो भी देख रहे हैं।
आ रहा है बताइए our talks के बारे में।
भाई वो तो vishu भाई बताएंगे, हमें तो बस आगे का पता है, जब वीडियो आएगी उसके बाद का, तो इनसे पूछिए पहले।
अच्छा vishu भाई कौन से चैनल से आएगा, कब आएगा?
तो our talks, अ, गाना है हमारा जो कि आ रहा है मेरे खुद के लेबल से आ रहा है, ओजी स्टूडियो से।
जी।
और चैनल से आने का रीज़न सिर्फ ये है कि गानों में बहुत ज़्यादा गैप आ रहा था मेरे, सो इसीलिए मैंने सिर्फ, अ, अपना चैनल बनाया है और उसी वजह से डाल रहा हूँ, ताकि लेबल से भी आ रहा है मेरा काम, बट साथ-साथ खुद के चैनल से भी आए।
हम्म।
सो एक यही रीज़न था। और रही बात our talks की, सो ये गाना मैंने शायद लिखा था लास्ट ईयर, अ, अक्टूबर नवंबर के आसपास।
हम्म।
और इस गाने का मेन थीम सिर्फ यही है कि जो लोग होते हैं, या, मतलब जो लड़कियां होती हैं, तो उनका क्या होता है कि सभी ऐसे कहते हैं कि जो बंदा मुंह से जो बोलता है ना, सिर्फ उन्हीं चीज़ों में आया जाता है, लाइक बातों में ही बंदा आता है।
हम्म।
तो इसमें सिर्फ एक लड़का लड़की को सिर्फ यही कह रहा है कि तू किसी की बातों में मत आना, ठीक है।
हम्म।
और हमने बहुत ही प्यारा सा सॉन्ग बनाया, बहुत सूदिंग होगा जो, जिसको आप रिपीट पे सुन पाओ और मतलब ट्रैवल करते हुए सबसे ज़्यादा।
अभी भाई vishu भाई अपने को गाना गा के सुनाएंगे जो आने वाला है our talks. Sir दो लाइनें गाने की।
अ, वैसे तो हमने डाली हुई है एक इंस्टा के ऊपर दो लाइनें, बट जो मेरी फेवरेट है वो बता देता हूँ इसमें। वो है कि पूछे आशिकां का नाम ना रे कर बदनाम, दिलां आले कह के बेशक बुला लेना तू, हम उलझे से पड़े इस दुनियादारी में रह तू, सुलझे से बाला मैं सुला लेना तू, ना कंपेयर करूं चांदनी आ लाली ते मैं, ना करदा रे चीज किसे जाली गल्ले, तेरी सारी रे बलाएं आज दे दे मन्ने, मेरी खुशियां तू कर चाहे खाली ले रे, बाकी जान जान कहने आला जानिए ना मन्ने, जान तेरे पे ही वारण ने फिरूं मैं, है तू कितनी रे सोहनी तन्ने खुद ने नी बेरा, इब गाना मैं बयान क्यों कर करूं मैं।
जी।
Thank you.
बहुत बहुत बढ़िया भाई। तो भाई गाना सुन के आपको लग रहा है कि कितना शानदार होने वाला है। डिस्क्रिप्शन में भाई लिंक है vishu भाई के चैनल का, जाओ जल्दी से उस, उसको Subscribe कर लो पहले। जैसे ही गाना आएगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दूसरी बात मैं कम्युनिटी में शेयर भी कर दूंगा। अ, कब तक vishu भाई गाना रिलीज हो जाएगा?
भाई अभी तक जो प्लान है I think three third of June को हो जाएगा रिलीज़ को। उस दिन मेरे मॉम डैड की एनिवर्सरी है, तो मैं सोच रहा हूँ कि रोमांटिक गाना है तो मैं उनको एक गिफ्ट करूँ, तो तीन जून को शायद।
हाँ जी। तो भाई तीन जून को रिमाइंडर लगा लेना आपकी, तीन जून को गाना आने वाला है our talks. और भाई हरियाणा से कुछ ना कुछ अलग होने वाला है ये ऑडियो, जैसा मैंने सुना है, और इसमें बहुत सारे सरप्राइजेज आपको मिलेंगे इस ऑडियो में, क्योंकि हरियाणा में जो नॉर्मल ऑडियो होते हैं उससे भाई ये थोड़ा सा हटके है। अमित भाई आपने फीचरिंग की है, तो कैसा एक्सपीरियंस रहा इस गाने में फीचरिंग करने का?
भाई बहुत बढ़िया, और एक स्टोरी बेस ना हो के कुछ अलग कॉन्सेप्ट है इसमें।
जी।
एक जैसे होता है कि स्टोरी हो गई, लिपसिंग हो गई, लेकिन इसमें दोनों से डिफरेंट है, कुछ अलग चीज़ है।
हम्म।
तो आप एक बार देखेंगे तो पता चलेगा वो तो।
हम्म।
तो
साथ में किसने एक्ट किया आपके इसमें?
यार वो मैम का नाम तो है बहुत ही अजीब है, सनसिया, सनसी, सेंसरी दैया,
सनश्री। सो
<laughs> संसिया।
बहुत अजीब नाम है उनका। कोई बात नहीं मैम, हमने बोल दिया जैसा भी है।
हाँ।
नहीं मैं बोल देता हूँ, अ, उनका नाम है संश्री ध्यानी।
<laughs>
अ, वो अ, खास वाले भाई के गाने में दिखी थी जय वीरू के अंदर।
जी जी।
सो उन्होंने मेन लीड किया है फीमेल में, और वैसे आप उनको देख सकते हैं, उनकी वाइन्स भी आती रहती हैं अलग अलग चैनल से।
हम्म।
तो ध्यानी
हम्म। संश्री ध्यानी।
संसरी दयानी दही नहीं यार, उसमें शायद दैया है।
फंस फंस
it's a jumble word, no it's a Dhyani bro.
फंस सकता है ये, ऐसा नाम है मुंह में।
ध्यानी है, ध्यानी, ध्यानी है, ध्यान नहीं रहा आपको, ध्यानी है।
vishu भाई जी, इसमें vishu भाई इंग्लिश रैप भी है, मैंने सुना अभी।
अब भाई इंग्लिश रैप नहीं है इसमें, इसमें बेसिकली हमने इंग्लिश सिंगिंग करवाई है, वो भी फीमेल से, ठीक है।
जी।
सो एक फिफ्टीन ईयर की गर्ल है, रिधिमा नाम है उसका, artist name R G use करती है वो, R G double E. सो एक वो मेरे फ्रेंड की बेटी है, सो मेरे को उनकी चीज़ें अच्छी लगी थी, उनका ऑडियो अच्छा लगा था, तो फिर उन्होंने खुद ने ही लिखा है और खुद ने ही गाया है।
जी।
सो आप सुनोगे तो आपको बहुत ही इंटरनेशनल वाइब आने वाली है इस चीज़ में, और अपने लेवल से इसीलिए आ रहा है क्योंकि ये हमारा फील है, हमारा टेस्ट है।
हाँ जी। हरियाणा में भाई इंग्लिश रैप और इंग्लिश में मतलब सिंगिंग ये आप देखोगे शायद पहली बार ही हो रहा है अमित भाई ऐसा, पहले तो शायद हुआ नहीं, पहले हुआ नहीं ऐसा, क्योंकि हम
बिल्कुल पहली बार है भाई ये, सुनोगे तब पता चलेगा भाई।
हम्म,
बिल्कुल विदेश वाली फिल्म, वो क्या उसका टाइगर श्रॉफ है, क्या नाम है उसका?
फिल्म
छोटी बच्ची,
नहीं, टाइलर श्रॉफ, टाइलर Swift, हाँ टेलर स्विफ्ट।
अच्छा Taylor Swift, Taylor Swift
भाई शूट पे मतलब कितना मजा आया ये बताओ थोड़ा सा, संश्री दयानी जी के साथ में काम करके आपको।
बहुत ज़्यादा मज़ा आया, बट साथ में मेरी वाइफ भी थी, तो हर एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ा मुझे एक लिमिट के अंदर।
अच्छा अच्छा।
हम्म।
ये भी भाई ब्याह थे बाद में समस्या हो जाऊं। अमित भाई जिंदगी कितनी बदली शादी के बाद, ये भी बताओ थोड़ा सा।
भाई कुछ नहीं बदली, बस ये हो गया कि सुबह टाइम से उठो, शाम को टाइम से घर पहुंचो, इसके अलावा कुछ नहीं बदला।
हम्म।
discipline में आ गए हैं बेसिकली।
हम्म, वैसे मैं अभी तो बोल रहा आपने बदला भाई, ध्यान रखना पड़ा उस दिन <laughs> शूट पे थी तब।
<laughs> नहीं यार वो तो देखो हो जाता है, एक शादी के बाद ध्यान रखना ही पड़ता है।
और I think first shoot था ना, फर्स्ट शूट था शायद, भाभी जी का।
हाँ साथ में फर्स्ट फर्स्ट शूट पे थी वो।
हाँ पहले शूट इसलिए।
हाँ भाई पूरी महफिल वहाँ तक लोग इकट्ठे हो जाएंगे, शायद आप इंटरव्यू खत्म कराएंगे इधर।
हाँ हो जाओगे, इधर भी दिखा दियो एक बार कि ये
कोई ना कोई ना मैं दिखा दूंगा बाद में भाइयों को सबको, मैं दिखा दूंगा सारे ने। Vishu भाई इसके अलावा भी आपके काफ़ी गाने आ रहे, आते रहते हैं, तो उसमें से कोई अपना फेवरेट सॉन्ग की दो लाइन है सर लोगों को, आपका जो फेवरेट हो।
भाई अभी तक मेरा जो फेवरेट था या जो टेस्ट मैं करना चाहता हूँ वो वेल नोन था, ठीक है, और लोगों ने बहुत प्यार दिया, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स था उसका, बहुत पॉजिटिव।
हम्म। हम्म।
तो वो था, अ, हम्म, छोरा जमा गुच्ची छोरी खड़ी रे कतारा में, बेल बॉटम वाले यार फेल करे जारा ने, लाल आखा ने रे ढकी फिरे शेड काले आड़े हाथ मार तेरे पावेंगे रे छोरे बाला में, शर्टा टकिन फोल्ड पावेगी स्लीव, आगे मेरे को ध्यान नहीं है थोड़ा सा, हाँ चाले कपा मेरे पावेगी अफीम हो, आज भी रे लिव करा ओल्ड तरीका ते, क्राउड फॉलो करे अरे vishu के सलीका ने, उन्नति भी राम राम जले भाई जोन जोन वेल नोन, बंदे भी वेल नोन, कारां भी वेल नोन, फैमिलियर सारे known known well known.
हाँ जी। आए हाय
Thank you.
भाई ये भी अलग टेस्ट आ रहा है हरियाणा में। फोक तो आप सुनते हैं डीजे पे बजता है, तो ये एक अलग टेस्ट के गाने vishu भाई और बहुत से आर्टिस्ट जो हैं अभी शुरू किया है मतलब लोगों ने, तो काफ़ी चेंज हो रहे हैं हरियाणा में। अमित भाई आपको क्या लगता है मतलब कितना टाइम और लगेगा कानों का टेस्ट बदलने में लोगों को, हरियाणा के जो लोग हैं?
शायद हरियाणा वालों का कभी नहीं बदलेगा।
<laughs> कभी नहीं बदलेगा
भाई। लोगों को फोक पसंद ज़्यादा आते हैं क्योंकि वही बात है, लोग भाभी देवर साली यही ज़्यादा चलते हैं सॉन्ग, लेकिन हमारा कुछ अलग लेके आ रहे हैं तो क्या पता लोगों को पसंद आए, सुन के बताएंगे तो।
हम्म। हम्म। बदमाशी का ट्रेंड भी ज़्यादा चल रहा है अमित भाई, मतलब किस हद तक लोग बोलते हैं कि लोग सुनते हैं इसलिए हम बनाते हैं, और लोग बोलते हैं कि ये बनाओ इसलिए हम सुना, किसकी गलती है, आर्टिस्टों की या फिर लोगों की, ऑडियंस की?
भाई यार देखो दोनों का ही है, उनको बनाना पड़ता है क्योंकि लोगों को पसंद है, ठीक है, अगर वो नहीं बनाएंगे ऐसा तो चलेंगे नहीं, मजबूरी हो जाती है भैया बनाना भी हो।
हम्म। हम्म। और वो बना रहे हैं तो लोग सुन रहे हैं, तो लोग गलत रास्ते पर जा रहे हैं, जो यूथ है वो सारा।
भाई कोई किसी के कहने से नहीं चलता
फिर भी फर्क तो पड़ता ही है अमित भाई थोड़ा सा तो।
भाई, ऐसा कुछ नहीं होता। मेरे को चला दो कोई गलत रास्ते पे गानों से, वो बंदे पे डिपेंड होता है कि उसकी सोच कैसी हो जाती है, गाना सुनने के बाद वो क्या फील करता है, वो एक रियलिटी थोड़ी ना है।
हम्म। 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 हम्म।
कैमरे के सामने भाई, कैमरे के सामने लोग कुछ नहीं करते, वो एक फेक होता है।
हम्म। ये समझते नहीं ना लोग कि कैमरे के सामने जो होता है वो सिर्फ प्रोफेशनल ज़िंदगी होती है भाई, उसका रियल ज़िंदगी से कोई मतलब नहीं होता दूर दूर तक, वो सिर्फ पाँच दस मिनट का खेल हो सारा।
तो ये चीज़ है।
अ, अमित भाई पीछे आपका एक गाना आया था टायर पाट गया अभी अभी गुलजार के साथ में वापस आया था, तो क्या मतलब टीम वापस इकट्ठी हुई, सारे लोग दिखे थे आप लोग उस गाने में, तो वो क्या सीन था, क्या दोबारा से अब जो टीम थी आपकी दो साल पहले, क्या दोबारा से एक साथ हो गई?
वो तो देखो भाई डिपेंड करता है गुलजार भाई पे, ठीक है। बाकी उन्होंने कॉल आई थी मेरे पास कि गाना कर रहे हैं तो आ जाना, मैं चला गया था वहाँ पे।
हम्म।
उसके बाद अभी तक ना कॉल आई ना कोई बात बातचीत हुई नहीं, तो आगे कुछ होता है तो बताएंगे।
हम्म। अच्छा आगे मतलब, और ऊपर से ये भी है कि जो गाना था कंट्रोवर्शियल गाना, उसको लोगों की तरफ से देखा गया, हमने ऐसा बोला नहीं, कमेंट बॉक्स में पढ़ के आया हूँ, तो बहुत सारे <laughs> लोग बोले कि फिर लोग बोलते हैं कि मैं कहूँ भाई, मैं ना कहना भाई, लोगों के कमेंट कह रहे थे कि गाना किसी को रिप्लाई दिया गया है, उससे पहले गाना आया था उसको।
ऐसा कुछ नहीं भाई, ये गाना कम से कम दो साल पहले बना था ऑडियो, बस वीडियो इस टाइम पे आई है तो वही बात है, टाइमिंग थोड़ी गलत हो गई थी तो वो लग रहा है।
हम्म। हम्म, <laughs> टाइमिंग गलत होगी मतलब अब जब टीम कंटिन्यू काम करती थी तब का ऑडियो तैयार है, मतलब ये
हाँ, ये कम से कम दो साल पहले का है।
दो साल पहले का ऑडियो है, तो इसको आज मतलब डाला गया है इस टाइम पे जिस टाइम पे इसकी ज़रूरत थी।
हम्म।
क्या रखा गया था गुलजार भाई के द्वारा इसको कि भाई इस ऐसे टाइम पे डाला है जब कोई बोलेगा?
भाई हमें कुछ नहीं पता, हमें तो हम तो एन मौके पे पहुंचे थे जब शूटिंग स्टार्ट हो चुकी थी, हाफ शूटिंग के बीच में ही पहुंचे थे, तो हमें कुछ नहीं पता इस चीज़ के बारे में।
हम्म। हम्म। Vishu भाई, लोगों से क्या कहोगे आप, आपका जो गाना आने वाला है और टैक्सेस के बारे में?
अ, भाई मैं सबको यही कहना चाहता हूँ कि एक बार प्लीज़ सुने उसको, ठीक है, अ, देखें भी, वैसे वीडियो आ रही है तो देखें भी, बट उसको सुने एक बार और सुन के एक बार थोड़ा अडेप्ट करने की कोशिश करें, कॉज बहुत सी सूदिंग चीज़ें मुझे पता है, जो भी व्यूवर्स जो देख रहे हैं वो सभी पंजाबी भी सुनते हैं, वो इंग्लिश भी सुनते हैं, ठीक है, और सुनने का रीज़न सिर्फ ये होता है कि वो अच्छा होता है, ठीक है।
जी। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
सो एक अच्छी चीज़ आ रही है तो आप उसको सुनो और अडेप्ट करने की कोशिश करो, ताकि लोग वो जो आप कह रहे हो कि बदमाशी पे आ रहे हैं या जो भी अलग थीम्स पे गाने आ रहे हैं, वो भी उधर से हट के थोड़ा सा आपके लिए कुछ और मतलब एक्सपेरिमेंट करें या कुछ और अच्छी चीज़ आपको प्रेजेंट करके दिखाएं।
हम्म। हम्म।
तो यही मेरा रहेगा कि आप सुनो उसको अच्छे से, और स-, मतलब बहुत सूदिंग है, बहुत सूदिंग है वो।
दो तीन बार सुनो, एक एक चीज़ को ना दो तीन बार सुनोगे तो अच्छा लगेगा।
हम्म।
स्टार्टिंग पहली बार में इतना पसंद नहीं आएगा, लेकिन दो तीन बार सुनोगे ना तो अपने आप अच्छा लगने लगेगा।
हम्म।
हाँ, और, अ, मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि सिर्फ ना जो गाने रील्स पे चलते हैं ना, सिर्फ वही गाने बढ़िया नहीं होते। आप एक बार सुना करो कि नया आर्टिस्ट क्या लेके आ रहा है, ठीक है।
हम्म। <laughs> हम्म।
रील्स का सिर्फ इतना ही है कि भाई पैसा फेंको तमाशा देखो वाली बात है।
हम्म।
रील्स कोई भी चला सकता है, पैसे फेंकने हैं बस आपको, आपको ही पता है कि पैसों में ही चलता है ज़्यादा।
ये किसकी तरफ थी उंगली vishu भाई?
ये भाई किसी की तरफ नहीं थी, बट मैं देखता हूँ ना मोस्टली सारे लोग यही ट्राई करते हैं कि गाना रील्स पे चले, ठीक है, तब यूट्यूब पे ऑटोमेटिक व्यूज़ आ जाएंगे।
<laughs> हम्म। हम्म।
मतलब वो एक सब प्लेटफॉर्म बन चुका है कि हाँ कि उसकी वजह से, लेकिन हाँ मेंटलिटी वैसी बन गई है।
हम्म। बन जो, हाँ। मेंटलिटी वैसी बन गई लोगों की
तो मतलब एक ये भी थोड़ा सा है कि एक ये भी थोड़ा सा है ना कि गाना सुनने से पहले ना हर बंदा ये देखता है कि रील पे कौन सी चलेगी, रील पे कौन सी लाइन चलेगी।
भाई। हम्म।
उस वजह से क्या हो रहा है, आर्ट तो ग्रो नहीं हो रही, आर्टिस्ट ग्रो हो रहा है सिर्फ, ठीक है।
हम्म। हम्म।
सो हमें आर्ट ग्रो करनी है, आर्टिस्ट तो हम धीरे धीरे हो जाएंगे। और भी बहुत काम होते हैं, इनकम आपको ही पता है कि लोग क-, भूखा कोई नहीं मरता यार, सब कमा के खा लेंगे, ठीक है।
बिल्कुल सही बात। हम्म।
लेकिन आप एक बार आर्ट को थोड़ा सा ध्यान दो आर्टिस्ट से ज़्यादा, ठीक है। तो वो
आप अमित भाई क्या कहेंगे, क्या कहेंगे एंड में लोगों से?
वेट कैसे कर रहे हैं ये? यही कि भाई गाना सुनो, अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, बताएं कैसा लगा तीन जून को, ठीक है भाई।
हम्म।
सुन लियो, दो तीन बार सुन लियो, बढ़िया ना लगा अपने आप बढ़िया लगेगा, और बढ़िया लगा तो शेयर कर दियो भाई, और कुछ कौन कहना था।
हम्म। डिस्क्रिप्शन में भाई लिंक है vishu भाई के चैनल का, उसने देखो जाके Subscribe कर लो। और तीन जून के लिए रिमाइंडर लगा दो कि गाना आने वाला है तीन जून को और टास्क। जैसे ही गाना आएगा मैं कम्युनिटी भी डाल दूंगा, स्टोरी भी लगा दूंगा, तो आप लोग जाके सुन लेना और उसको शेयर करना भाई। अमित भाई एंड में एक सवाल और जल्दी से, फिर वो टेक्निकल इशू आ जाएगा वरना। अ, क्या इसलिए टीम को इकट्ठा किया गया था क्योंकि पिछले गाने में एक लाइन थी कि साथ में टीम को भी छोड़ दिया, गांव भी नहीं है, ऐसा कुछ था?
क्या इसलिए टारगेट था कि पूरी टीम को एक साथ दिखाना है?
भाई कुछ नहीं पता, मैंने बताया तो आपको, मैं एन मौके पे पहुंचा था यार। इस चीज़ का मुझे कुछ नहीं पता कि किस लिए क्या क्या फलाना ढिमकाना, कुछ नहीं।
हम्म। हम्म।
मैं जब शूटिंग चल रही हाँ एक्ट किया था ओनली बस।
सिर्फ एक्ट किया है मतलब। हाँ। तो ओवर टैक्स के लिए एक लाइन और बोल दो।
बेस्ट विशेज शेयर कर दियो जितना हो सके, दो मिनट आ दियो।
हम्म। ओवर टैक्स के लिए एक लाइन सर।
बस सुन लियो एक बार, सुन के जज कर लियो कि क्या है क्या नहीं, बाकी कोई बात को नहीं, चलेगा ना चलेगा वो कोई टेंशन नहीं है इस बार मेरे को, सुन लेना बस एक बार।
हम्म। हम्म, बिल्कुल। अच्छे गाने भाई हरियाणा में आपको पता है क्या रिजल्ट होता है भाई, लेकिन फिर भी आप लोग देखना सुनना, क्योंकि टेस्ट तभी बदलेगा जब ये लोग बनाएंगे। लोग बोलते हैं कि बनाते नहीं भाई आर्टिस्ट, लेकिन बनाते हैं। अब आप लोगों को सुनने की ज़रूरत है भाई। अगर अब ने आप नहीं सुनोगे तो आप पे ब्लेम आएगा, इन पर नहीं है, ये बना रहे हैं भाई, आप लोगों को सुनना पड़ेगा। और ऐसे गाने जब सुनोगे तभी टेस्ट बदलेगा हरियाणा के कानों का, लोगों का। तो सुनियो ज़रूर our talks 3 जून को vishu भाई के खुद के चैनल से आ रहा है। डिस्क्रिप्शन में उस चैनल का लिंक है, जाओ जल्दी से उसको Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल दबा दो ताकि मिल जाओ अपना नोटिफिकेशन। शुक्रिया अमित भाई टाइम देने के लिए।
यार रोमांटिक गाने सुन के आशिक बनी हो, <laughs> बदमाश ना बनी हो।
<laughs> बदमाश मत बनो, क्या दरिया बदमाशी भाई आशिकी फिर भी ठीक है। धन्यवाद vishu भाई टाइम देने के लिए। तो भाई नए हो तो Subscribe कर लो चैनल को, वीडियो को शेयर कर दो। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए।